तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाँच High Growth Stocks के बारे में और इन स्टॉक्स में शानदार बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पर बनती हुई नज़र आ रही है। ऊपरी स्तरों से, ऊपरी लेवल से काफ़ी अच्छा करेक्शन आया इन स्टॉक्स में, लेकिन अब यहाँ पर एक ज़बरदस्त बेस फॉर्मेशन बनता हुआ नज़र आ रहा है। स्टॉक्स अप ट्रेंड में चलने को तैयार हैं, शानदार रिकवरी के संकेत हैं। तो इन पाँचों स्टॉक्स को हम टेक्निकली एनालाइज करने वाले हैं, रणनीति डिस्कस करेंगे, बाइंग लेवल्स यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ इसी वीडियो में हम Campus को भी कवर करेंगे। Campus में अच्छी खासी गिरावट हमको देखने को मिली, रीज़न हम समझेंगे और आगे की रणनीति डिस्कस करेंगे। मेरा ओपिनियन शेयर करूँगा, बने रहिए वीडियो के साथ। उस पर बढ़ने से पहले कल के दिन दो इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड हुए थे, अगर आपने नहीं देखे हैं तो इन वीडियोस को जाकर भी ज़रूर देखिएगा। सबसे पहला जो स्टॉक है जिसके बारे में हम बात करेंगे, नाम है route mobile. Route mobile को कुछ दिन पहले भी हमने यहाँ पर कवर किया था और यहाँ पर हमने बात करी थी कि इस स्टॉक में शानदार बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है, क्योंकि ये स्टॉक आई थिंक चौबीस सौ रुपये के आसपास तक गया था, फिर ये स्टॉक में हमको हज़ार रुपये तक की गिरावट देखने को मिली, लेकिन अब इस गिरावट के बाद एक शानदार बेस फॉर्मेशन यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। देखिए, एक शानदार यहाँ पर राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है। अभी हाल ही में इसके क्यू फोर के रिजल्ट भी आए, काफ़ी शानदार रिजल्ट अगेन एक बार फिर से route mobile ने यहाँ पर पेश किए। वीकली चार्ट पे की मूविंग एवरेज के की मूविंग एवरेजेस के ऊपर स्टॉक ट्रेड कर रहा है। एक अच्छी तेजी के बाद स्टॉक पिछले दो वीक से कंसोलिडेट कर रहा है। अगर मैं डेली चार्ट पे इसको आपको दिखाऊं तो देखिए डेली चार्ट पे एक अच्छा यहाँ पर चीज़ नज़र आ रही है। यहाँ पर एक काइंड ऑफ फ्लैग पैटर्न बन रहा है। ये देखिए, ये फ्लैग पैटर्न है, ठीक है, इसका ब्रेकआउट यहाँ पर हो सकता है। वॉल्यूम अच्छे थे तेजी में, जैसे स्टॉक कंसोलिडेट करा वॉल्यूम यहाँ पर हमको बिल्कुल यहाँ पर देखिए ड्राई डाउन होते हुए नजर आए हैं और काइंड ऑफ एक, नॉट काइंड ऑफ एक्चुअली एक गोल्डन क्रॉसओवर यहाँ पर हमको बनता हुआ नजर आ रहा है, यानी कि 200 डे मूविंग एवरेज को यहाँ पर 50 डे मूविंग एवरेज क्रॉस कर रहा है। तो ये भी एक शानदार टेक्निकल इंडिकेटर है कि यहाँ पर तेजी जारी रह सकती है। स्टॉक कंसोलिडेशन के बाद फिर से एक बार ऊपर की तरफ यहाँ पर मूव हो सकता है। तो ये स्टॉक करंट मार्केट प्राइस पे आप बाय कर सकते हैं for the first target of around 1550। उसके बाद ये स्टॉक अगर इसी प्रकार परफॉर्म करता रहा, अर्निंग्स यहाँ पर अच्छी देता रहा, तो ऑल टाइम हाई तक जाने से इसको कोई नहीं रोक सकता। तो route mobile डेफिनेटली काफ़ी अच्छा फंडामेंटली अच्छा स्टॉक है, टेक्निकली भी अच्छा नज़र आ रहा है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पर ltts। जी हाँ दोस्तों, देखिए इसके बारे में तो क्या ही हम चर्चा करें, काफ़ी गजब का यहाँ पर एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक है, long term prospect, business model काफ़ी अच्छे यहाँ पर नज़र आते हैं और स्टॉक काफ़ी टाइम से कंसोलिडेट कर रहा है। और इस कंसोलिडेशन में आप देखिए कि अच्छे खासे यहाँ पर वॉल्यूम स्पर्ट्स हमको देखने को मिल रहे हैं, ले, लेकिन यहाँ पर जो है स्टॉक मूव नहीं कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है, यहाँ पर पेशेंस का टेस्ट ले रहा है और यहाँ पर एक्यूमुलेशन के संकेत हैं। टेक्निकल चार्ट पे आप देखेंगे डेली चार्ट पे एक गोल्डन क्रॉसओवर यहाँ पर बन चुका है। अच्छा खासा वॉल्यूम था यहाँ पर तेजी में, फिर वॉल्यूम बिल्कुल यहाँ पर डाउन हो चुके हैं और स्टॉक अभी अपने एक की रेजिस्टेंस के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। देखिए ये इसका रेजिस्टेंस था, यहाँ पर रेजिस्टेंस था, यहाँ रेजिस्टेंस था, यहाँ रेजिस्टेंस था, फिर एक यहाँ रेजिस्टेंस था और अगेन यहाँ पर एक मल्टीपल रेजिस्टेंस के साथ स्टॉक ट्रेड कर रहा है। तो ये स्टॉक यहाँ से ऊपर जाने के लिए पूरी तरह रेडी है, अनटिल एंड अनलेस कोई यहाँ पर ग्लोबल एनवायरनमेंट में परेशानी ना आए, ये स्टॉक यहाँ से ऊपर जाएगा और ऑल टाइम हाई तक ये जाएगा। लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो स्टॉक है, LTTS को आप इन लेवल्स पे भी एक्यूमुलेट कर सकते हैं। और गिरता है स्टॉक किसी भी रीज़न से तो डेफिनेटली बाय ऑन डिप्स वाला स्टॉक है और क्यू फोर के नंबर्स भी काफ़ी अच्छे आए थे, तो ये स्टॉक भी आप बाय कर सकते हैं। एक अच्छा यहाँ पर आप स्टॉक में एवरेजिंग भी कर सकते हैं अगर ऊपर स्तरों पे फंसे हुए हैं तो, और अगर फ्रेश बाय करना चाहते हैं तब भी यहाँ पर कर सकते हैं। अगर नीचे आता है ये स्टॉक गलती से कभी चौंतीस सौ के आसपास आ जाए तो लपक लेना है। नेक्स्ट बात करेंगे देखिए हम यहाँ पर एम्बर एंटरप्राइजेस के बारे में। एम्बर एंटरप्राइज काफ़ी टाइम से मैंने कवर नहीं किया, लेकिन ये स्टॉक मेरे पोर्टफोलियो में है ऑलरेडी, आप लोगों को पता हो होगा अगर आप मुझसे पुराने टाइम से जुड़े हुए हैं तो। तो ये स्टॉक ऊपरी स्तरों से काफ़ी गिरा, मतलब चार हज़ार तक ये स्टॉक गया, उसके बाद ये स्टॉक सत्रह सौ अट्ठारह सौ लेवल तक आया, लेकिन अभी थोड़ी बहुत यहाँ पर रिकवरी के संकेत नज़र आ रहे हैं। और अभी हाल ही में इसके क्यू फोर के रिजल्ट आए, काफ़ी अच्छे नंबर यहाँ पर कंपनी ने पेश किए। टॉप लाइन में थर्टी परसेंट से ज़्यादा ग्रोथ थी, मार्जिन यहाँ पर इंप्रूव हुए, नेट प्रॉफिट में इंप्रूवमेंट थी, तो नंबर्स यहाँ पर अच्छा, अच्छे आए हैं। और टेक्निकली अगर आप देखें तो इतनी गिरावट के बाद यहाँ पर एक काइंड ऑफ बेस फॉर्मेशन बनता हुआ नज़र आ रहा है। डेली चार्ट पे fifty day moving average, two hundred day moving average दोनों के ऊपर स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और एक अर्निंग गैप हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। आप देखिए ये जो है ये अर्निंग गैप है, ठीक है, अर्निंग गैप है ये, तो ये मुझे लग रहा है यहाँ पर सस्टेन करेगा। अर्निंग गैप के ऊपर स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है और ये अच्छा खासा वॉल्यूम था, इसके बाद वॉल्यूम बिल्कुल यहाँ पर ड्राइड, ड्राइड आउट हो गए हैं और ये स्टॉक यहाँ से फर्दर रैली के लिए तैयार है। तो एम्बर एंटरप्राइज में आप ऊपर इस तरह फंसे हुए हैं तो इसको भी आप एक्यूमुलेट कर सकते हैं, एवरेज यहाँ पर कर सकते हैं। एलोकेशन का ध्यान रखना है क्योंकि ये थोड़ी सी कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री है। मैं अगर इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज की बात करूँ तो ये थोड़ी सी थोड़ी सी कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री है, तो यहाँ पर मुझे लगता है कि पाँच परसेंट से ज़्यादा एलोकेशन नहीं देना है। एम्बर एंटरप्राइज लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी नज़र आ रही है, मैनेजमेंट की जो गाइडेंस है वो काफ़ी अच्छी नज़र आ रही है। आर ए सी मार्केट शेयर यहाँ पर कंपनी ने लगातार अपना ग्रो कर रही है, पहले चौबीस परसेंट के आसपास था, अभी उनतीस परसेंट के आसपास है। इनकी जो सब्सिडरी है सिडवाल, उसके पास गजब की ऑर्डर बुक है। अभी मैनेजमेंट यहाँ पर गाइडेंस दे रहा है पच्चीस से तीस परसेंट ग्रोथ ये आगे यहाँ पर मेंटेन करते हुए नजर आएंगे। इबिटा, एब्सोल्यूट इबिटा ग्रोथ यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ। मोटर डिवीजन इनका अच्छा ग्रो कर रहा है, वहाँ पर twenty seven twenty eight percent market share है। आर ए सी मोटर्स की यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ, जो है heating, ventilation and air conditioner segments में कंपोनेंट्स में अच्छा खासा अपना मार्केट शेयर ये ग्रो कर रहे हैं। तो फंडामेंटली अच्छी कंपनी है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। फंडामेंटल्स कंपनी के अच्छे हैं, मैनेजमेंट अच्छा है। जस्ट स्टॉक प्राइस यहाँ पर डाउन था क्योंकि कंपनी ने काफ़ी केपेक्स किया था पिछले दो साल में, तो उसकी वजह से इनके रिटर्न रेशोज यहाँ पर गिरते हुए नजर आए, थोड़ा सा डेट लेवल बढ़ता हुआ नजर आया। लेकिन अब मैनेजमेंट कह रहा है कि अब यहाँ पर कोई केपेक्स नहीं हो रहा है, तो अब यहाँ से रिटर्न रेशोज इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। मार्जिन्स तो खैर कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में ज़्यादा इंप्रूव नहीं होते, लेकिन इबिटा लेवल पे ये ग्रो करते हुए नजर आएंगे। तो एम्बर एंटरप्राइजेस इन लेवल्स पे डेफिनेट यहाँ पर एक बाय कैंडिडेट बनता हुआ नज़र आ रहा है।
नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर पॉलीमेडिक्योर, इसको भी मैं कवर कर चुका हूँ, हालांकि इसमें बहुत ज़्यादा करेक्शन नहीं हुई है अभी जिस लेवल पे उससे मैं बात कर रहा हूँ। हालांकि यहाँ पर कुछ टाइम पहले तक करेक्शन थी, अभी 6 जून तक यहाँ पर अच्छा खासा स्टॉक, सॉरी पिछले साल 6 जून तक स्टॉक यहाँ पर 670 के लेवल के आसपास था, यानी कि ऑलमोस्ट एक साल पहले, एक साल में स्टॉक ऊपर चला है। लेकिन स्टॉक अगर देखा जाए 2021 से तो कंसोलिडेट ही कर रहा है और काइंड ऑफ असेंडिंग ट्रायंगल का पैटर्न यहाँ पर बनता हुआ नजर आ रहा है। अभी मैंने इसको जस्ट कुछ दिन पहले, आई थिंक मैंने अभी एक कल वाले वीडियो में भी इसको कवर किया था, लेकिन उस वीडियो में वॉइस नहीं थी, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, उसके लिए मैं सॉरी बोलता हूँ। उसको मुझे हटाना पड़ा वीडियो को because of some technical issue, video में आवाज़ नहीं थी, लेकिन उस वीडियो में मैंने पॉलीमेडिक्योर को कवर किया था। तो पॉलीमेडिक्योर यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है बिल्कुल, मतलब देखिए यहाँ पर एक काइंड ऑफ यहाँ पर बहुत ही छोटे उसमें टाइम फ्रेम में, मतलब अगर मैं वीकली टाइम फ्रेम पे बात करूं, डेली टाइम फ्रेम पे बात करूं, तो देखिए कितना ज़्यादा कंसोलिडेट कर रहा है। देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है की मूविंग एवरेजेस के ऊपर। और यहाँ पर अगर थोड़ा सा मैं इसको देखूँ तो देखिए कितना ज़्यादा यहाँ पर एक्यूमुलेशन के संकेत नज़र आ रहे हैं। तो ये असेंडिंग ट्रायंगल का ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पर ये तेज़ी बन सकती है और स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई तक जा सकता है। फंडामेंटल्स अच्छे हैं, क्यू फोर के नंबर्स भी काफ़ी अच्छे आए हैं, आगे के प्रोस्पेक्ट भी काफ़ी अच्छे हैं। तो पॉलीमेडिक्योर को करंट मार्केट प्राइस पर बाय कर सकते हैं। अगर इस ट्रायंगल का ब्रेकडाउन होता है तब आप इसको बेच सकते हैं। शॉर्ट टर्म वालों की बात कर रहा हूँ, लॉन्ग टर्म वाले यहाँ पर अपॉर्चुनिटी की खोज कर सकते हैं, क्योंकि अगर गिरता है स्टॉक तो डेफिनेटली मैं भी ऐड करूँगा। ऑलरेडी मेरे पास है ये स्टॉक, पोर्टफोलियो में है, तो मुझे यहाँ पर लग रहा है कि एक तेज़ी यहाँ पर बहुत जल्द हमको आती हुई देखने को मिलेगी। नेक्स्ट है यहाँ पर लॉरस लैब। जी हाँ दोस्तों, लॉरस लैब को लेकर थोड़े से यहाँ पर आ, हो सकते हैं आपके डिफरेंट व्यू हो सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल से लॉरस लैब अगले दो साल में काफ़ी अच्छा करता हुआ नजर आएगा। At this point of time valuation भी अट्रैक्टिव हो चुके हैं, हालांकि क्यू फोर के नंबर्स बहुत अच्छे नहीं आए थे, लेकिन कहीं ना कहीं इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है और फार्मा सेक्टर में इंप्रूवमेंट नज़र आ रही है। जो रॉ मटेरियल कॉस्ट है वहाँ पर हमको रिडक्शन देखने को मिल रहा है, रिलैक्सेशन देखने को मिल रहा है। रिसेंट पास्ट में power cost, fuel cost, freight cost सब में रिडक्शन देखने को मिल रहा है, वहाँ पर हमको रिलैक्सेशन देखने को मिला है। इन्वेंट्री जो है वो यहाँ पर नॉर्मलसी पे आती हुई नज़र आ रही है। जो ट्रेड चैनल में बेसिकली इन्वेंट्री है वो हमने देखा, डिवीज़ में भी देखा, बाकी हमने पॉलीमेडिक्योर के नंबर्स में भी देखा, और भी आई थिंक जो दूसरी फार्मा कंपनीज़ हैं वो भी यहाँ पर इस तरह के संकेत दे रही हैं। तो लॉरस लैब डेली चार्ट पर अगर आप देखें तो यहाँ पर नीचे वॉल्यूम के संकेत आपको देखने को मिलेंगे। देखिए यहाँ पर अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ स्टॉक यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है पिछले काफ़ी टाइम से, फैब से, और एक मेजर रेजिस्टेंस के ऊपर स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। आज के दिन डिवीज़ में भी तेज़ी है, लॉरस में भी तेज़ी है, तो मुझे लग रहा है फार्मा सेक्टर यहाँ पर रिवाइव कर सकता है और एक डाउनवर्ड जो ये चैनल पैटर्न था उसका ब्रेकआउट laurus lab ने यहाँ पर दे दिया है, कंसोलिडेट कर रहा है फिफ्टी डे के ऊपर। जैसे ये दो सौ दिन के ऊपर जाएगा फिर यहाँ पर अच्छी खासी बाइंग आ सकती है। तब तक आप वेट एंड वॉच कर सकते हैं। अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो आप इसमें अभी भी ऐड कर सकते हैं। मैंने ऐड किया लॉरस लैब को, बाकी जो मैं कर रहा हूँ ज़रूरी नहीं आप फॉलो करो। आप अपना रिस्क एपेटाइट, अपनी नॉलेज के अकॉर्डिंग यहाँ पर पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगले दो साल में यहाँ पर जिस प्रकार के कैपेसिटी यहाँ पर आने वाली है, जिस प्रकार का यहाँ पर बिजनेस यहाँ पर मैनेजमेंट यहाँ पर बोल रहा है आगे ग्रो करेगा, तो मेरे ख्याल से लॉरस लैब अच्छा कर सकता है। फंडामेंटल्स अच्छे हैं। बाकी आप अगर अभी बाय नहीं करना चाहते तो इसको ना करें, मेरे ख्याल से थोड़ा ट्रेंड रिवर्सल का वेट करना भी यहाँ पर सही रहेगा और एक दो quarter at least quarter one F Y twenty four का वेट करना चाहिए, उसके बाद बाय कर सकते हैं। मैंने ऐड कर लिया क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा है कि long term investor, as a long term investor point of view Laurus Lab यहाँ पर अच्छा करेगा। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे Campus की। तो Campus की बात की जाए तो Campus में हमने देखा कल के दिन काफ़ी ज़बरदस्त गिरावट आई। तो वो गिरावट के पीछे का रीज़न क्या था? नंबर्स। यहाँ तो क्वार्टरली नंबर्स Campus के बहुत ख़राब रहे। सेल्स अगर आप देखें तो मात्र मात्र इनफैक्ट मात्र भी नहीं, नेगेटिव वन परसेंट से ज़्यादा यहाँ पर हमको गिरती हुई देखने को मिली ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। सिक्वेंशियल बेसिस पे तो और भी ज़्यादा गिरावट थी। मार्जिन्स बहुत ज़्यादा डाउन होते हुए नजर आए। नेट प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी का डाउन होता हुआ नजर आया। मेंटेन था ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, लेकिन नेट प्रॉफिट डाउन है। तो सारे ही मैट्रिक्स पे यहाँ पर खराब नंबर आए। इवन वॉल्यूम्स भी यहाँ पर कंपनी के गिरते हुए नजर आए हैं। तो इसी वजह से Campus के स्टॉक में इतनी गिरावट हुई, क्योंकि वैल्यूएशन Campus के काफ़ी हाई थे और ऐसा नहीं है यहाँ पर इसके बारे में हमने बात नहीं करी। इन्हीं लेवल्स पे हमने बात करी थी कि Campus को अभी हमको अवॉइड करना है और उसके बाद जब हमने बात करी कि ये जब ब्रेक डाउन हो जाएगा तब इसको आप बेच के निकल जाइएगा और उसके बाद देखिएगा कि स्टॉक में आई थिंक चालीस परसेंट के आसपास गिरावट हो गई थी, ऊपर इस तरह से तो अभी भी फिफ्टी टू परसेंट गिरावट है। तो अपने I P O लोस के आसपास स्टॉक आ चुका है। अगर ये लेवल यहाँ पर टूटता है, ब्रेकडाउन होता है, तो ये स्टॉक फिर और नीचे जा सकता है। फिर यहाँ पर कोई भी सपोर्ट नहीं है, फिर कहाँ तक जाएगा कुछ कह नहीं सकते। लेकिन at this point of time करना क्या है, मेन क्वेश्चन ये है कि नंबर्स अच्छे नहीं आए। हमने रिलैक्सो के नंबर देखे, रिलैक्सो के नंबर्स इंप्रूव हैं, मेट्रो ब्रांड्स के नंबर अच्छे आए, हालांकि मार्जिन्स मेट्रो के अच्छे नहीं थे, लेकिन रिलैक्सो के नंबर्स मार्जिन्स इंप्रूव हो रहे हैं। तो मेरे ख्याल से थोड़ा सा वेट करना चाहिए Campus में, अभी बाय नहीं करना है। मैंने तब भी बोला था और अभी भी बोल रहा हूँ, अभी बाय नहीं करना है। यहाँ पर अभी भी वैल्यूएशन बहुत ज़्यादा हाई है, ऊपर से क्वार्टर के नंबर्स अच्छे नहीं आए हैं। एटलीस्ट क्यू वन का वेट करना चाहिए एफ आई ट्वेंटी फोर का, यानी कि नेक्स्ट क्वार्टर रिजल्ट्स का। रिलैक्सो की मैं कॉन कॉल सुन रहा था तो उसमें उन्होंने खुद बोला है कि देखिए जो quarter two F Y twenty four तक यहाँ पर थोड़ी सी डिमांड सुधरती हुई नज़र आ सकती है, तब तक यहाँ पर थोड़ा सा वॉलेटाइल मामला रहेगा। हालांकि जो को पॉलीमर और जो पॉलीमर प्राइसेस हैं वो हमको सॉफ्ट होते हुए नज़र आए हैं। तो एटलीस्ट मेरे को लगता है क्यू वन का वेट करना चाहिए। अभी Campus में बाय नहीं करना है, ना ही रिलैक्सो में बाय करना है। मेट्रो ब्रांड्स ज़रूर यहाँ पर अच्छा नज़र आ रहा है, लेकिन वो अभी महंगा हो चुका है। मेट्रो ब्रांड्स में हमने बाइंग की रिकमेंडेशन दी थी और मेट्रो ब्रांड्स अपने ऑल टाइम हाई पे चल रहा है, तो अभी मुझे लग रहा है उस पर भी वेट करना चाहिए। एक बार क्यू वन का यहाँ पर वेट करना चाहिए। जितने भी यहाँ पर फुटवेयर कंपनीज हैं उनका वेट करना चाहिए। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि ये सेक्टर ख़राब है, सेक्टर बहुत शानदार है। ये सेक्टर मुझे लगता है ट्वेंटी परसेंट ग्रो हो सकता है, फिफ्टीन परसेंट ग्रो हो सकता है, because it's a basically consumption story. और जो शिफ्ट हुआ है कंज्यूमर बिहेवियर में टूवर्ड्स बेसिकली फिटनेस बेस्ड प्रोडक्ट्स और जो स्पोर्ट्स एंड एथलीजर जो सेगमेंट है इन सभी कंपनीज़ का वो तेज़ी से ग्रो कर रहा है। चाहे मैं Campus की बात करूं, चाहे मैं रिलैक्सो की स्पार्क सेगमेंट की बात करूं, मेट्रो की बात करूं या फिर हम मिर्ज़ा की बात करें, सभी ग्रो कर रहे हैं। तो ये बहुत अच्छा सेक्टर है। रिलैक्सो में अगर आप बाय करना चाहते हैं तो ज़रूर कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा बाय कर सकते हैं, लेकिन अभी दूसरों को थोड़ा सा अवॉइड कीजिए तो वही बेहतर रहेगा। बाकी यही मेरा ओपिनियन है, तो मैं अभी कुछ भी यहाँ पर बाय नहीं कर रहा हूँ। आप क्या, क्या मानना है, समझना है, ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आई होप वीडियो पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye. और अपना ओपिनियन ज़रूर शेयर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में।